सो हेलो दोस्तो स्वागत आप साविक आमारी यूटूब चैनल में दोस्तो मेरा नाम बहु लुकमार और आप देखरें ग्यान टेक सपोर्ट यूटूब चैनल सो दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको बताने बलाओं के एफल इस्टूडो मुबाइल में जूंटा बीट पैटरन को कैसे बनाते हैं दोस्तो FLA Studio मोबाईल में जुंटा बीट पैटर्न बनाना बहुती असान है बहुती सिंपल है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम उस इक बारें बात करने वाले हैं तो दोस्तो सारा को बताने हैं इस वीडियो में इस वीडियो को एंड तक देखते रहें और इस चैनल पर नाया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकोन को प्रेस कर लें क्योंको दोस्तो मैं इस चैनल पर AFL Studio मुबायल से रचे वीडियो लाता है रहता हूं तो दोस्तो चलिए अपनों मुबायल की स्क्रिन पर चलते हैं उसके बाद आपको स्टेप बस्टेप आपको बताते हैं तो दोस्तो फाइनली में आ चुका हूँ अपने FL Studio मुबाइल के अंदर और दोस्तो जुम्टा पैटर्न बनाने के लिए आपको करना क्या हुआ यहाँ पे दोस्तो सबसे बिले तो इसका BPM जो है आपको 170 के आसपास कर लिना है ठीक है उसके बाद दोस्तो जो भी आप सेंपल यूज करते हैं सॉंग रिमिक्स करने के लिए उस सेंपल को एड कर लेना तो एक करकर करते जाते हैं और एक करकर के आपको बताते जाते तो सेंपल एड करने के लिए सिंपल सा यहाँ पे दोस्तो आपको जो है इस प्लस पे किलिक करना है उससे पहले मैं आपको बता देना चांता हो को दोस्तों यहां पर जुम्ता जो पैटरन हम बनाने वाले वह हम यहां पर फलेलिस्ट में बनाने बने ठीक है और अगर आपको ड्रम में सीखना है तो आप हमें कॉमेंट करके बता सकते हैं तो मैं ड्रम के लिए एक अलग से वीडियो लेके आजाओंगा ठीक है त तो मैं यहां से एक heart kick को ले लेता हूं, heart kick को दोस्तों कैसे लगा जाता है, वो मैं आपको समझा लता हूं, सबसे पहले थोड़ा सा यहां आपको बताना चाहूंगा, ताकि आपको समझ में आ जाए, ठीक है, आगे pattern बनाने से पहले, तो यहां पर दोस्तों आप देख सकते है यहां पर मैं थोड़ा सा sample को यहां पर ले लेता हूं, तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं, इसका जो कुछ look है, कुछ इस टाप से है, आप देख सकते हैं, इसके अंदर कुछ डबबे आपको दिख रहे होंगे, तो दोस्तों आपको यह चीज नोटिस करना है, जैस से ही बनता है, यहां पर आपको इसके अंदर ही बनाना होगा pattern, ठीक है, तो यहां पर आपको यह चीज को त्हान में रखना है, और यह डबबे को आपको कौंटिंग करके रखना है, मैं आपको आगे बताओंगा, तो यह चीज आपको समझ में आने वाला, ठीक है, यह पहले माऊ चौत्वहले डब्यों को पहले होगा टीक है, एक डब्ये के अंदर च्रक लगा लगा लेना है, मैं यहां पर लगा लीता हूं, और उसके बाद दोस्तों आगे आपको बताते हैं, ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको करना क्या हुआ, किसी और simple को ल मैंने ले लिया और यह जो फैटरें ने दोस्तों आगे के तरफ बनाने वाला विखेंग तो आपको समझ में नहीं आने pra ठीकर चैनल तो समय है मैं मैं इसको एक नंबर आपने से जोन कर लिया उक्सतर कर कर लेना ठीक है जितना दूर चाहें कट कर सकते हैं जूम करते जाना है देखते जाना सीखते जाना ठीक है उसके बाद घूंगरु को आपको जो है हीट जो है हाड की के उसके साथ में आपको फोरी स्टेप लगा देना है ठीक है आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप वीड तो बॉवल्यम कम करने के लिए दोस्तों यहां पर आपको characteristics क्लिक करने है किलिक करेंगे रक सकते हैं जितना मैं प्लस पर जाने के रहे बात दोस्तों हम से फिर यहां इसके बाद इसको कैसे लगाते हैं चलिए आपको बताते हैं तो यहां से सबसे पहले तरीके से मैच कर लेते हैं जैसे एक्स्टा पार्ट जो दिख रहा है दोस्तों आप देख सकते हैं इस सेंपल में कुछ आगे तरफ एक्स्टा पार्ट दिख रहा है तो यह लाइनिंग को आपको अच्छे से मेच करा लेना है उसके बाद हम आपको बताते हैं सबसे पहले इसको अपको लगाना कैसे होगा वह मैं आपको समझाता हूं जो जुम्टा पैटन है उसमें यहां पर आपको दिख रहा हुगा यह जो पहला डबा है और यह दूसरा रबात तीसरा और एप देख सकते हैं यह बीच मीच में लगा हुआ यह आपको आधे डबा को खाली रखना जिससे आप स्टार्ट कर रहे हैं उसके पर चोटा कर लेना है च्छोटा करने बद इसको कपी कर लिए और यहां पर यहां पर यह जो मैंने पहले लगा है इसी सेवह चीज़ को आपको तीसरे डबाब लगाना है ठीक है तो यहां पर मैं सेम चीज़ तीसरे डबाब पर लगा दिया है यह हमारा final हो चुका है ठीक है उसके बाद हम फिर से जाते हैं plus पे और यहां से एक load hole type का हम ले लेते हैं ठीक है यहां पर मैं एक और simple load hole type का मैं मैं ले लेता हूं जो कि मैंने यहां पर लेक किया था यह ओना ठीक है इसे भी मैं ले लेता हूं यहां पर उसके बाद इसको भी हम दूसरे और तीसरे की बीच में लगा आ झेंट को philosophie आ यहां पर हो चूका इसको हचा पर रॉच्त काना और यहां पर इसे चीज को सेम आपको जो है चौत्ति डबा पर लगाना एक आपको समझा देता हूँ यहां पर देख सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर लोड़ को जो मैं लगाया हूं वो दूसरे डबा को जो है दूसरे और तीसरे में लगाया हूं और यह सेम ठीक है चोथे डबा को दूसरे और तीसरे पर लगाया हूं हाट डोल को जो मैं लगाया हूं दोस्तों लगाया हूं तीसरे डबा को दबवे को तीसरे और चोठेक बीच में ठीके यह हमारा कंप्लेट हो चुक है अब इसको हम थोड़ा सा एक और सेंपन helps को होगा हीं प सभी दबे को तीसरे पहले शरी में हम लगा резer we औफ दूसरे दबोग मोघा लेते हैं और फैराइї दबोगी तीसरे में लगाते है यह हमारा ही पैटर्पड कमपलेेट हो चुका है छले हम्हें आप से ठोड़ा सा सुनते हैं इसे करकर जो बना सकते हैं और एक चीज़ में आपको बताना चाहूंगा कि यहां पर जितना भी मैंने सेंपल यूज किया है यह मतलब एक नॉर्माल सा सेंपल था जो कि मैंने आपको बताने के लिए यहां पर यूज किया ठीक है आप यहां पर अलग-अलग सेंपल को जैसे कि अलग- कर लेना है आस्टिंग करने बाद दोस्तों आप इसी पैटरन के ऊपर जो है किसी भी सौंग को आप रिमिक्स कर सकते हैं तो दोस्तों उम्मीद करता है वीडियो आपको पसंद आया पसंद आया तो लाइक करें और इस चैनल पर नाया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकोन को प्रेस कर लेन क्योंको दोस्तों मैं इस चैनल पर इसी तरह का वीडियो लाता है रहता है तो चलिए मिलता है नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जैहिंद वंदे मात्राम